जय हिंद साथियों, आप लोगों के साथ मैं airforce x group का मैथ्स टेक्निकल पोर्शन का syllabus डिस्कस करूंगा। अगर आप लोग के डिमांड रहा तो मैं कल फिजिक्स का करूंगा, परसों इंग्लिश का करूंगा, लेकिन आपको मैं जितना बता देता हूं उतना ही इनफ है, क्योंकि मैंने खुद बहुत टीचर्स से बात किया, उसके बाद मैंने एनालिसिस किया, तभी आपके सामने ये वीडियो ला रहा हूँ। तो दो, दोस्तों मैं शुरू करता हूँ बिना टाइम वेस्ट किए। आप लोगों को पता होगा कि इंग्लिश जो होता है बीस नंबर का होता है, मैथमेटिक्स पच्चीस नंबर का होता है और फिजिक्स पच्चीस नंबर का होता है। टोटल टाइम आप लोगों के लिए सेवेंटी मिनट दिए जाते हैं, ये भी आपको पता होगा। तो दोस्तों एक और चीज़ बता देते हैं, बहुत लोगों का डाउट रहता है कि सर अगर मैं syllabus मतलब कि अगर मैं जल्दी अगर पेपर ख़त्म कर लेता हूँ, मानो कि इंग्लिश में अगर बीस मिनट है, मैं दस मिनट में ख़त्म कर देता हूँ, तो क्या मुझे ये जो मैथ्स में है वो टाइम दस मिनट इसमें यूज कर दो? बिल्कुल नहीं, आपको बीस मिनट है तो बीस मिनट तक आपको वो इंग्लिश का सेक्शन खुला रहेगा, उसके बाद वो खुद ब खुद लॉक हो जाएगा, उसके बाद आपको मैथमेटिक्स का खुलेगा, फिर फिजिक्स का खुलेगा, आप उसका समय उसी में यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये डाउट रहता है तो मैंने बता दिया। तो airforce के syllabus पर आ चुके हैं। मैथ्स के मैं जितना बता रहा हूँ उतना ही काफ़ी है, यहाँ पर airforce लिख देता हूँ, ठीक है। और आपको सेट, रिलेशन और फंक्शन, यहाँ से आपको दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद कम्प्लेक्स नंबर से आपको एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, एकदम मैं सही सटीक बता रहा हूँ। सीक्वेंस और सीरीज से एक क्वेश्चन रहेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से एक क्वेश्चन रहेंगे, परमुटेशन से एक क्वेश्चन, बाइनोमियल से एक क्वेश्चन, लोगैरिथम से एक क्वेश्चन, बाइनरी नंबर से पिछले बार एक फार्मूला डायरेक्ट पूछ लिया था तो हो सकता है एक क्वेश्चन पूछ ले। और ट्रिगोमेट्री का मैं एक ही बार सेक्शन लूँगा, मैं यहाँ पर ट्रिगो का नहीं लिख रहा हूँ। तो मैंने आपको बताया कि ट्रिगो का मैं एक ही बार लूँगा, तो अब मैं बता देता हूँ पूरा ट्रिगो से आपको दो से तीन क्वेश्चन मिलेंगे एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट मिलेंगे और आपको बहुत ही सिंपल मिलते हैं, वहाँ पर आप थीटा रख के भी बना सकते हो। उसके बाद बात करें इन्वर्स ट्रिगो का, तो एक क्वेश्चन आता है। मैट्रिसेस और डिटर्मिनेंट से दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, हर बार पूछेगा, इस बार भी पूछेगा। स्ट्रेट लाइन से दोस्तों यहाँ पर एक बार फिर से स्ट्रेट लाइन कमाल करेगा और एक से दो क्वेश्चन रखिए स्ट्रेट लाइन का। सर्किल और कोनिक को मैं दोनों को मिला देता हूँ तो दो से तीन है। और आपको याद होगा कि कोनिक से एक बहुत ही बहुत ही बेस्ट क्वेश्चन आता है कि रेक्टेंगुलर हाइपरबोला का इसेंट्रिसिटी पूछा जाता है। मैं बता देता हूँ इसी वीडियो में कि रूट टू होता है, याद रखना सब, ऐसे कोई काम का है नहीं अभी बताना, लेकिन मैं बता दिया हूँ। दो से तीन नंबर का आपको कोनिक सेक्शन और सर्किल मिला लो, तो थ्री डायमेंशन और वेक्टर से आप एक क्वेश्चन मान सकते हो। स्टैटिक से मोड्स पूछ सकता है तो एक क्वेश्चन पूछेगा।
तो मैंने यहाँ पर एक रफ पेज में लिखा प्रोबेबिलिटी से आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, हो सके तो मिल जाता है प्रोबेबिलिटी से या स्टैटिक से कभी कभी क्वेश्चन आते हैं। लिमिट से आपको एक क्वेश्चन आएगा जिसमें लिमिट हुआ, कंटिन्यूटी हुआ और डिफरेंशिएबिलिटी हुआ, एक क्वेश्चन आएगा। ओके, डेरिवेटिव से आपको डेरिवेटिव मैंने लिखा है, डेरिवेटिव से एक क्वेश्चन आएगा। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से दो क्वेश्चन आता है। इंटीग्रेशन, इनडिफिनिट इंटीग्रल से और डिफिनिट इंटीग्रल दोनों मिला के दो क्वेश्चन आप नोट कर लेना, मैं यहाँ नोट नहीं कर पा रहा हूँ। इनडिफिनिट इंटीग्रल और डिफिनिट इंटीग्रल दोनों मिला के दो क्वेश्चन आएंगे साथियों। और एरिया अंडर कर्व आपको पता होगा एक क्वेश्चन आता है, और बहुत ही अच्छा वाला जो फार्मूला होता है ना, eight by three A square by M cube, यहाँ से ही एक क्वेश्चन आता है। कभी कभी फार्मूला भी पूछ लिया जाता है airforce में। और डिफरेंशियल इक्वेशन तो सभी एग्जाम के लिए फेमस हो, एनडीए हो या airforce हो, ऑर्डर वाले क्वेश्चन हमेशा से पूछे जाते हैं, इस बार भी पूछे जाएंगे। तो मैं अंतिम में आप सभी को बता देता हूँ एक चीज़, देखिए 25 में 25 लाना मुश्किल नहीं है इंडियन airforce में, मैथ्स सेक्शन में बिल्कुल आसान है। और आप लोगों को अगर लाना है तो अलजेब्रा आपको पूरा ये जो इंटीग्रेशन पार्ट होता है, मतलब कैलकुलस पार्ट मैं कह रहा हूँ, वहाँ से आपको छः से सात क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद आपको अलजेब्रा पर ध्यान देना होगा, वहाँ से तेरह से चौदह क्वेश्चन आते हैं और बहुत ही इजी तरीके से आप बना सकते हो। ऐसा नहीं है कि यहाँ पर इजी मार्क्स नहीं लाते, बहुत बच्चे होते हैं जो एवरेज स्टूडेंट होते हैं वो भी पंद्रह सोलह स्कोर कर जाते हैं, तो आप आसानी से कर सकते हो। तो मेरा यही मोटिव है कि आप पच्चीस में पच्चीस लाइए, और इस वीडियो में आकर आप देख रहे हैं तो एक जब आप रिजल्ट आए तो आप ज़रूर टाइप करें कि सर भैया मेरा पच्चीस में पच्चीस एग्ज़ाम में मैंने मैथ्स में फोड़ आया। तो मैं कल इस वीडियो कल फिजिक्स के पर ज़रूर बनाऊंगा, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर, और जो मैं बताऊंगा हंड्रेड परसेंट वहीं से आएगा, क्योंकि मैंने सारे एक्सपीरियंस है, इतने सर से पढ़ा हूँ और सभी सर को देखता हूँ पढ़ाते हुए, और क्वेश्चंस बैंक है मेरे पास, तो ज़रूर से आपको बेनिफिट मिलेगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और अपने फ्रेंड्स को भी बताओ।